Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शेफ़ मिनी और यहाँ आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जो आप देख रहे हैं ना, ये बहुत ही झटपट, मैं कहूँगी सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाली इतनी बढ़िया Mithai है। ना इसमें आपको चाशनी बनानी है, ना कोई गैस की ज़रूरत है। झटपट इस Mithai को बनाइए और मेहमानों का दिल जीतिए। तो चलिए झटपट रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। यहाँ मेरे पास है पेठा। तो यहाँ मेरे पास साढ़े तीन सौ ग्राम के करीब पेठा है और मैंने एक कप भर के जो है नारियल का जो बुरादा होता है ना, वो ले लिया है। मैं आधे आधे कप से नाप रही हूँ, इसलिए आपको लगेगा मैंने दो बार डाला है, पर मैंने एक कप नारियल का बुरादा लिया है। और अब मैं इसमें ले लूँगी paneer. ये जो रेसिपी है ना, इसमें बहुत ज़्यादा पर्टिकुलर होने की ज़रूरत नहीं होती मेजरमेंट्स के लिए, क्योंकि हम कोई भी चीज़ को कम या ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ जो मैंने पेठा लिया है, ये गीला लिया है, आप चाहें तो सूखे पेठे का भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए paneer है, ये भी ढाई सौ से तीन सौ ग्राम के करीब है मेरा।
और
हम इसके अंदर थोड़ी सी डाल देंगे इलायची, तो आधा चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर इलायची डाल दिया है। आप अगर नहीं डालना चाहें तो ना भी डालें। अच्छा, इसके अंदर आप चाहें तो थोड़ी सी मेवा वगैरह डाल सकते हैं, बट मैंने नहीं डाली है, ज़रूरत नहीं है। और ये मैं केवड़ा वाटर जो होता है ना, उसका यूज़ कर रही हूँ, आप रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस ये चार सिंपल ingredients हैं जो हमारे घर में हमारे को आराम से मिल जाते हैं। तो बस इन्हीं के यूज़ से हम इस Mithai को फटाफट बना लेते हैं और देखिए चुटकियों में आपकी Mithai बनके तैयार हो जाएगी।
तो
यहाँ मैं जो पेठा है ना मेरे पास, उसको घिस लूँगी बहुत अच्छे से। आप इसके घिस लीजिए, मेरा गीला पेठा है तो थोड़ा सा घिसने में मुझे दिक्कत हो रही है, बट बहुत अच्छे से घिस जाएगा और आपको पता भी नहीं लगेगा। तो आराम से अपने पेठे को जो मैंने थोड़ी मोटी साइड ली है उससे आप घिस लें और घिस के इकट्ठा कर लें। तो ये देखिए सारा का सारा पेठा जो है मेरा घिस चुका है। और अब आती है बारी paneer की। तो paneer को भी हम अच्छे से घिस लेंगे। paneer जितना सूखा होगा उतना घिसने में आपको आसानी रहती है। तो paneer अगर आपका थोड़ा सा गीला है तो एक कपड़े पे डाल के उसको थोड़ा सा सुखा लें और उसे भी घिस लें। दो मिनट लगते हैं, paneer भी आपका घिस के परफेक्टली तैयार हो गया है। तो बस paneer को भी हम अच्छे से इकट्ठा कर लेंगे और अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो ये मेरा paneer और पेठा इकट्ठा हो गया है। इसके ऊपर मैं डाल दूँगी नारियल का बुरादा, जिसमें मैंने थोड़ी सी इलायची भी मिक्स करके रख दी थी। तो इसको मिला देंगे और अच्छी तरीके से हमने इनको क्या करना है, मिक्स कर लेना है। इसकी कंसिस्टेंसी हमको ये देखनी है कि ऐसी कंसिस्टेंसी हो कि इसके हम लड्डू बांध सकें। तो अगर से तो आपकी ऐसी कंसिस्टेंसी है तो ठीक है, नहीं तो मेरा जो पेठा था वो थोड़ा सा गीला था, तो उसकी जो चाशनी होती है वो मैंने अपने पास रख ली थी और मैं क्या करूँगी, उस चाशनी को उसके अंदर मिला दूँगी अगर मुझे ज़रूरत पड़ी तो। तो इसको बनाकर देख लेते हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं उस चाशनी को इसके अंदर मिक्स कर लूँगी। देखिए अभी बहुत अच्छे से मिलाना है, बिल्कुल एक सार कर लेना है कि आपका जो ये डो है बिल्कुल ही परफेक्ट रहे। ये देखिए मुझे ज़रूरत पड़ी कि थोड़ी सी चाशनी मिलानी है तो मैंने थोड़ी सी चाशनी मिला दी। अगर आपको ज़रूरत पड़े ना तो आप थोड़ा सा इसके अंदर दूध भी मिला सकते हैं। तो यहाँ मैं चाशनी मिला के इसको अच्छे से क्या करूँगी, मिक्स कर दूँगी।
और इसकी कंसिस्टेंसी देख लूँगी, लड्डू बनाने वाली हो गई है। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी अपना केवड़ा वाटर। आप केवड़ा वाटर भी डाल सकते हो, जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि आप इसके अंदर रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ मैंने एक चम्मच के करीब भर के जो है केवड़ा वाटर का यूज़ कर लिया है। अगर आप केवड़ा एसेंस डालें तो थोड़ा सा कम डालिए, और अगर आप वाटर डाल रहे हैं तो आप पूरा एक चम्मच भर के डाल सकते हैं। और यहाँ देखिए एक थाली के अंदर मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा और ले लिया है, क्योंकि अब जब मैं लड्डू बनाऊंगी तो लड्डू को आउटर कवरिंग देने के लिए हमारे को इसकी ज़रूरत पड़ेगी। अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और अब हम बनाते हैं इनके लड्डू, जो कि बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मज़ेदार बनने वाले हैं। आपको यकीन ही नहीं होगा कि ये लड्डू आपने घड़ी देखकर पाँच से सात मिनट में बना लिए हैं और मेहमान जो आपकी वाहवाही करेंगे उसका तो मज़ा आ जाएगा। तो ये देखिए लड्डू बना लीजिए, अपने साइज़ से आप जितना बड़ा या छोटा बनाना चाहते हैं आप बनाएं, और बहुत अच्छे से बहुत काफ़ी इसमें काफ़ी सारे लड्डू बन जाएंगे। जो मैंने आपको अपना हिसाब बताया उसमें काफ़ी सारे लड्डू बन जाते हैं। तो ये देखिए आप अपने हिसाब से लड्डू बनाइए, उन्हें टाइट जैसे लड्डू को हम रोल करते हैं ऐसे रोल कीजिए, और उसके बाद जो नारियल का बुरादा है ना उसमें उसको रोल करते जाइए। और देखिए कितने मस्त और बढ़िया हमारे लड्डू बन के बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गए हैं। तो चलिए अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये आप मेरा डब्बा देखते होंगे जो मेरे पास बहुत पुराना इंडिया का डब्बा है। मैं इसको हमेशा क्लीन करके इसी के अंदर अपनी जो मिठाई है उसका डिस्प्ले करती हूँ, क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात क्या है कि कनाडा में इस टाइप की चीज़ें मिलती नहीं हैं, तो मैं इसे संभाल के रखती हूँ। तो ये देखिए मेरे लड्डू बन गए हैं और यहाँ पर मेरे पास कप्स थे, मफ़िन कप्स थे, जिसके अंदर मैंने इनको लड्डुओं को डाल दिया है। देखिए लग रहे हैं ना कितने खूबसूरत लड्डू, और खाने में तो इतने मज़ेदार, इतने लजीज कि मैं आपको क्या बताऊँ। मैंने सब लोगों को टेस्ट कराया और उनको इतना मज़ा आया, वो भी मैं रिव्यूज़ आपके साथ अभी शेयर करने वाली हूँ कि मज़ा आ जाता है। आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपने कितने झटपट और कितने बढ़िया लड्डू बना के तैयार कर लिए हैं और मेहमानों का दिल जीतने के लिए तो ये इतनी परफेक्ट चीज़ है ना कि वो भी आपसे इसकी रेसिपी फटाफट पूछेंगे। तो चलिए अगर आपने ये लड्डू बना लिए हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके लड्डू कैसे बने थे और आपको रेसिपी कैसी लगी। और ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ जानने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और हाँ बेल आइकन ज़रूर दबा दें।
चलिए तो रिव्यूज़ लेते हैं इन लोगों से कि कैसे बने हैं। Yes Roshni,
Very tasty.
Very tasty, मज़ा आया।
And it tastes like Ferrero Rocher.
वाह, कैसा लगा आंटी?
बहुत अच्छे।
सच में मज़ा आ गया।
हाँ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ।
झटपट बनने वाली मिठाई है, झटपट। मेहमान आए और चुटकियों में बनाए।
ਮੈਂ ਨਾਲੇ ਪੋਲੇ ਪੋਲੇ।
Yes.
हाँ, थैंक यू।
Very good.
बाजार जाने की जरूरत ही नहीं, घर में बनाओ, अच्छे से बैठ के खाओ।
है ना, सही में। और कितने टाइम खा लो।